Hey guys, welcome back in EduGrown class 10th YouTube channel पे। मैं हूं आशीष सिंह, आपका टीचर। आई होप आप सब लोग अच्छे और सेफ होंगे। तो यार आप लोगों का काफी कमेंट आ रहा था मुझे Banking & Insurance के वीडियोस पे कि सर इसका syllabus 2023-24 का लेटेस्ट syllabus जरा डिस्कस कीजिए कि क्या हमें पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, क्योंकि हमें syllabus नहीं मिल रहा है, कहाँ से syllabus डाउनलोड करें, Sample Paper कहाँ है, इसकी बुक कहाँ है, बहुत सारे मतलब अभी हो सारा कि ऑब्जेक्टिव ये वो था, ठीक है, साइड था, लोग बच्चे इस पे ध्यान नहीं दे रहे थे, मेन सब्जेक्ट पे ध्यान दे रहे थे, जो ऑब्जेक्टिव सब्जेक्ट था इस पे उतना बच्चे ध्यान नहीं दे रहे थे, ठीक है। अब एग्जाम आ रहा है, क्लोज है, तो आप सबकी नींद खुल रही है आप लोगों की, ठीक है। तो अब आप लोग इसकी बुक ढूंढ रहे हो, उसका कंटेंट ढूंढ रहे हो, कहीं से कुछ मिल जाए। और पूरे यूट्यूब पे मैं आपको ट्रस्ट दिलाता हूँ, पूरे यूट्यूब पे मेरे अलावा ना Banking & Insurance class 10th का इतना डिटेल में किसी ने नहीं पढ़ाया है, सिर्फ हमारा चैनल ही आपको ये चीज़ प्रोवाइड कर रहा है। तो थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए हमें, जितना आप हमें सपोर्ट करेंगे उतना अच्छा हमें हेल्प मिलेगी और उतना मोटिवेट मैं रहूँगा, उतना अच्छा कंटेंट आपके लिए लेकर आता रहूँगा, ठीक है। तो यार इसी के लिए मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बता रहा हूँ जो आपको ध्यान रखना है। फिर मैं अपनी एक लाइव क्लास लेकर आ रहा हूँ आपके एग्जाम से पाँच छः दिन पहले Banking & Insurance का, उसके बारे में भी कुछ इन्फॉर्मेशन दूंगा, वीडियो के लास्ट तक आपको बने रहना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखो यार आपको करना क्या है, इसके कुछ कंटेंट चाहिए तो cbse की वेबसाइट पे जाइए, cbse गूगल में सर्च कीजिए और ये पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको चले जाना है एकेडमिक वेबसाइट पे क्लिक करके आपको एकेडमिक वेबसाइट पे आ जाइए, ठीक है। अब यहाँ पे करिकुलम 23-24 में जाएंगे तो यहाँ आपके इसका रिलेटेड कुछ भी नहीं मिलेगा, तो यहाँ नहीं चले जाए। यहाँ पे मेन सब्जेक्ट इंग्लिश हिंदी ये सब मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा इसका, बट यहाँ ना चले। स्किल एजुकेशन दिख रहा है यहाँ, स्किल एजुकेशन पे आपको क्लिक करना है। फिर आप यहाँ पे पहुंच जाएंगे स्किल एजुकेशन के। तो यहाँ पे देखो आपको कहाँ चला जाना है, स्कीम ऑफ स्टडीज, यहाँ पे चले जाइए, सेकेंडरी लेवल पे चले जाइए और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लैंग्वेज 1 और 2 ये तो हिंदी इंग्लिश कंपलसरी रहता है और ऑप्शनल में आपको कोई एक सब्जेक्ट लेना पड़ता है जो कि आपका बैंकिंग, IT या एग्रीकल्चर कुछ भी हो सकता है, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे आप देख सकते हैं qualification other activity corner, latest कर, हाँ, लेटेस्ट सर्कुलर यहाँ भी नहीं मिलेगा आपको, सॉरी यहाँ चले जाना आपको करिकुलम में ऊपर, ठीक है, ऊपर करिकुलम में चले जाना। करिकुलम में आने के बाद आपको यहाँ चले जाना सेकेंडरी लेवल क्लास 9 10th पे आ जाओ, यहाँ पे क्लिक करना आपको और यहाँ क्लिक करने के बाद Banking & Insurance 9 10th यहाँ क्लिक करोगे तो इसका पूरा का पूरा 23-24 का syllabus आपके सामने खुलकर आ जाएगा, ठीक है। चलिए इस syllabus भी डिस्कस कर लेते हैं, है ना। एक इंट्रोडक्शन वीडियो मैं सोचा कि आप लोग के लिए बनाई दूं, काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा है, बच्चे काफ़ी परेशान हो रहे थे, तो मैं सोच रहा हूँ आपके लिए एटलीस्ट ये तो प्रोवाइड कराई दिया जाए। फिर वीडियोस तो मेरे ऑलरेडी डले भी हुए हैं और लेटेस्ट लाइव क्लास भी मेरी आने वाली है। तो आप देख सकते हो Banking & Insurance सब्जेक्ट कोड 411 और ये 2023-24 के लिए ये syllabus है, ठीक है।
अब जरा स्क्रॉल डाउन करके चलते हैं, यहाँ पे क्या आपका syllabus रहेगा Banking & Insurance का, क्या कितने मार्क्स के हैं। ये नाइन्थ क्लास का है तो नाइन्थ क्लास पे अपन बात नहीं कर रहे हैं, सीधे चलते हैं 10th class पे। तो ये हम पहुंच गए 10th class पे, ठीक, कहाँ गया भाई, ये रहा, ठीक है। तो Banking & Insurance class 10th, ठीक है। अब देखो यहाँ पे दो पार्ट में आपका पेपर है। पार्ट ए में आपके Employbility Skill आएंगे, सिर्फ 10 नंबर के क्वेश्चन आएंगे एम्प्लॉयबिलिटी का स्किल का। और ये ऐसे क्वेश्चन होगा बेटा, अगर आप थोड़ा बहुत दिमाग से अगर करोगे ना तो आराम से इसके क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकते हो, ठीक है। 10 नंबर के लिए बहुत ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ आपको पता है भले ये ऑप्शनल सब्जेक्ट है, लेकिन अगर आपका कहीं परसेंटेज ड्रॉप हो रहा होगा तो ये हेल्प करेगा। अच्छा नंबर इसमें आ गया तो परसेंटेज भी आपकी बहुत अच्छे से इसमें इंक्रीज होगा, ठीक है। आप अपने हिसाब से देख लेना बाकी जो चीजें हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कम्युनिकेशन, इसमें आपको यूनिट 1 कम्युनिकेशन स्किल पढ़ना है, बात करने का तरीका वगैरह, और इस पे मेरे वीडियोस अवेलेबल हैं, ठीक है। Employbility Skill पे आपको इन पांचों के पांचों चैप्टर के वीडियोस मिल जाएंगे, ठीक है। आपको सिर्फ हमारे चैनल EduGrown class 10th channel पे जाना है, यहाँ पे आप चले जाइए Playlist में, ठीक है, Playlist में चले जाइए। Playlist में जाने के बाद बेटा आपको यहाँ पे आप Employbility Skill का ना, वैसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक वगैरह प्रोवाइड कर दूंगा, यहाँ पे आप जाइए, ढूंढते रहिए, ऐसे ही थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे जाना है, आपको मैम का है ना, मैम का एक वीडियो मिल जाएगा Employbility Skill का। जस्ट वेट, ये देखो, ये दिख रहा है Employbility Skill, इसको मैं ओपन करता हूं जरा, ठीक है। Employbility Skill के सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे, सारे चैप्टर्स के आप देख सकते हो। यहाँ पे वीडियो में पॉज कर दे रहा हूं, यहाँ पे यूनिट 1 कम्युनिकेशन स्किल और इसके यूनिट 1 के क्वेश्चंस आंसर्स भी, एमसीक्यू क्वेश्चंस भी आपको मिल जाएंगे। दो पार्ट में ये वीडियो है, पहला चैप्टर, फिर आप यहाँ पे दूसरा चैप्टर भी देख सकते हैं, ठीक है, इसके एमसीक्यूज भी मिल जाएंगे। तीसरा चैप्टर भी यहाँ पे देख सकते हैं, इसके एमसीक्यूज भी मिल जाएंगे। चौथा चैप्टर भी आप देख सकते हैं और पांचवा चैप्टर भी। पूरे चैप्टर्स मैम ने बहुत ही अच्छे से डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है, तो आप इसका फायदा उठा सकते हैं। अभी भी टाइम है, जल्दी जल्दी भगा भगा के टू एक्स के स्पीड में आप वीडियो देखना। 23 मिनट 27 मिनट के वीडियोज हैं, 35 मिनट 40 मिनट का, ईजिली आपको बस वीडियो देखना है। इसके Notes वगैरह के चक्कर में मत आना, आप सिर्फ एक बार इन सारे चैप्टर्स की वीडियो को सुन लो, इनफ है आपके लिए। 10 के 10 में से 10 नंबर आपके हाथ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब, अब बात करते हैं हमारा जो मेन है Banking & Insurance का सब, सब्जेक्ट स्पेसिफिक स्किल में। इसमें 5 चैप्टर आ रहे हैं, law related to negotiable instrument unit 1, unit 2 lending function of bank, unit 3, uh, utility service of bank, life insurance product और जनरल इंश्योरेंस, ठीक है। और ये हमारा नंबर दे रहा है किस चैप्टर से कितने नंबर के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो 40 नंबर का आपका Banking & Insurance है, दस नंबर का Employbility Skill, पचास नंबर का पेपर होगा, दो घंटे टाइम मिलेंगे आपको, और पचास नंबर जो है बाकी का आपका टीचर इन पर्सपेक्टिव से आपका टीचर आपको देगा। तो पचास नंबर टीचर तो ऐसे ही दे रहा है आपको, तो पास तो हो ही जाओगे, लेकिन परसेंटेज बनाना है तो आपको एग्जाम में इन चीजों पे फोकस करना होगा, ठीक है। अब देखो दो हज़ार तेईस चौबीस की, पिछले बाईस तेईस की बात करें ना, तो इन चैप्टर्स में से काफी सारी चीजें डिलीट कर दिए गए था, बट आप इसको देख सकते हो डिटेल्ड syllabus में, आप नीचे आकर देख सकते हो, है ना। तो लॉज यूनिट वन जो था हमारा, इसमें हमारा जो क्रॉसिंग ऑफ चेक था वो काट दिया गया था, बट इस साल आपको ये तीनों के चारों के चारों टॉपिक पढ़ने हैं। पिछले साल ये नहीं पढ़ने थे, इस बार पढ़ने हैं। लैंडिंग फंक्शन ऑफ बैंक की बात करें तो इसमें भी सारी चीजें आपको पढ़नी है। यूटिलिटी सर्विस ऑफ बैंकिंग, तो ई बैंकिंग पिछले साल नहीं था, इस साल पढ़ना है। तो मेरी वीडियोस में आपको ई बैंकिंग का कॉन्सेप्ट भी नहीं मिलेगा, बट जो मेरा न्यू लाइव क्लास आ रहा है ना बैंकिंग पे, उसमें मैंने ये सारी चीजें इंक्लूड किया है। तो डोंट वरी, थोड़ा सा वेट करो, सारे वीडियोस मिलेंगे, Notes मिलेगा, क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे, सब कुछ मिलेगा। तो और लाइफ इंश्योरेंस में आपको इन सारे टॉपिक्स को पढ़ना है और जनरल इंश्योरेंस में भी इन सारे टॉपिक्स को आपको पढ़ना है। काफी बड़ा चैप्टर है हमारा, चैप्टर नंबर फाइव, ठीक है। तो ये था हमारा एक syllabus. बाकी थोड़ा सा आप BluePrint के पास अगर चलें तो कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन, क्या नंबर, आप ये भी देख सकते हो BluePrint में जो Sample Paper आया हुआ है, ठीक है। तो आप देख सकते हो जो दस नंबर के क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, दस मार्क्स के, वो कहां कहां से आ रहे हैं। टोटल ग्यारह क्वेश्चन आएंगे आपको, किसमें से, Employbility Skill में से ग्यारह क्वेश्चन, दो नंबर, तो ठीक है। यहां पर कम्युनिकेशन स्किल से इस चैप्टर से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, वन मार्क्स का एक और टू मार्क्स का एक question. Self management skill unit two से आपको दो नंबर का दो एमसीक्यू देखने को मिलेगा और एक नंबर का टू मार्क्स वाला क्वेश्चन मिलेगा, ठीक है। आईसीटी स्किल चैप्टर यूनिट थ्री से एक एमसीक्यू और एक दो नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे। एंटरप्रेन्योरल स्किल से एक एमसीक्यू और एक आपके दो नंबर के क्वेश्चन आएंगे। ग्रीन स्किल से एक एमसीक्यू और एक क्वेश्चन आएगा। इस तरीके से टोटल ग्यारह क्वेश्चन आएंगे आपका, और जो कि नंबर होंगे कितने के, दस नंबर के, ठीक है। और number of questions to be answered, अब देखो यहाँ पे ग्यारह क्वेश्चन टोटल आएंगे, जिसमें से आपको सिर्फ सात क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करना है, बाकी और के ऑप्शन में आएंगे, ठीक है। इस तरीके से दस नंबर आप इजीली गेन कर सकते हो। फिर हम सब्जेक्ट बात करें तो पहला जो चैप्टर है बैंकिंग का, है ना, एक मार्क्स के तीन क्वेश्चन इसमें से पूछे जाएंगे, दो मार्क्स के एक क्वेश्चन, चार मार्क्स के एक क्वेश्चन इस चैप्टर से पूछा जाएगा। टोटल पांच क्वेश्चन इस चैप्टर से आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। लेंडिंग फंक्शन ऑफ बैंक की बात करें यूनिट टू, तो छह एमसीक्यू क्वेश्चंस आएंगे, एक दो नंबर वाला और एक चार नंबर वाला, टोटल आठ क्वेश्चन इस चैप्टर से आपको देखने को मिलेगा पेपर में। Utility service of bank unit three से बात करें तो छह एमसीक्यू देखने को मिलेगा, ठीक है।
दो क्वेश्चन आपको मिलेगा टू मार्क्स के और एक चार मार्क्स का क्वेश्चन, टोटल नाइन क्वेश्चन यहाँ मिलेगा आपको। लाइफ इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स की बात करें तो छह एमसीक्यूज, वन एक मार्क्स, दो मार्क्स के क्वेश्चन, वन आएंगे चार मार्क्स के क्वेश्चन, टोटल आठ क्वेश्चन यहाँ देखने को मिलेगा, ठीक है। जनरल इंश्योरेंस की बात करें तो तीन एमसीक्यू, एक दो नंबर वाला और एक चार नंबर का, टोटल पांच क्वेश्चन, टोटल पैंतीस क्वेश्चन आएंगे जिसमें से सत्ताईस क्वेश्चन ही आपको अटेम्प्ट करने हैं, टोटल चालीस मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे, ठीक है। तो ये आपको मैंने BluePrint भी बता दिया, क्या syllabus आना है ये भी बता दिया। Employbility Skill के लिए आपको हमारे चैनल पे चले जाना है, Employbility Skill के सारे वीडियोस डले हैं, प्रैक्टिस सेट्स डले हैं, इसकी प्रैक्टिस कर लेनी है। बहुत अच्छे से मैंने पढ़ाया है, आप आराम से वीडियोस को सिर्फ सुनते रहिए, देखते रहिए, आपका काम हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं Banking & Insurance का। तो बेटा इस पे भी मैंने प्रीवियस ईयर मैंने वीडियोस ऑलरेडी बना के रखा था, ठीक है। तो Banking & Insurance के वीडियोस आपको हमारे मिल जाएंगे, ठीक है। आपको बस Playlist में जाइए, ठीक है, Playlist में जाना है और Playlist में जब आओगे तो आपको यहाँ पे एक नया दिखेगा, ठीक है। यहाँ चलिए Playlist में आ गए, आप देखो यहाँ पे दिख रहा है new, new Banking & Insurance class 10th hashtag board exam 2024। तो इस पे मैंने चैप्टर वन का क्वेश्चन आंसर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और क्विक रिवीजन अपलोड कर दिया है। बाकी ये जो चार चैप्टर बचे हैं और Sample Paper वगैरह बचा हुआ है, मैं एग्जाम के टाइम पे स्टार्ट करने का प्लान कर रहा हूँ। शेड्यूल कर दिया हूँ, वीडियो दस तारीख से स्टार्ट है, बट एक एग्जाम मेरा तेरह तारीख को और पंद्रह तारीख को मेरा एक एग्जाम फंस गया है, जिसकी वजह से मुझे शायद शेड्यूल चेंज करना पड़े। तो चैनल को विजिट करते रहिए, मेरे लाइव वीडियो शेड्यूल है। मैं कोशिश करता हूं कि सात तारीख से स्टार्ट करूं, सात से बारह तारीख के बीच में मैं पूरा बैंकिंग पढ़ा डालूं, ठीक है, क्योंकि पंद्रह तारीख को मेरा खुद का भी एग्जाम चलेगा, तो मुश्किल है कि मैं आपको सोलह पंद्रह को पढ़ा पाऊँ, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें करा पाऊँ। सोलह को आपका एग्जाम भी है, बट मैं कोशिश करूंगा, ठीक है, ऐसी बात नहीं है अकेले नहीं छोड़ूंगा, एग्जाम तक तो पूरा साथ देना ही देना है, चाहे कुछ भी हो जाए। तो ये मेरे न्यू है। बाकी अगर आप चाहो अभी रिवीजन करें तो मेरे पुराने वीडियोस की Playlist बनी हुई है Banking & Insurance का, ठीक है, आप उसको सर्च करो Playlist में, आपको Banking & Insurance के मेरे पुराने वीडियोस मिल जाएंगे। फिलहाल उतना पढ़िए आप, ठीक है, उतना तो पढ़ाई कीजिए। IT के भी लेक्चर्स हमारे चैनल पे ऑलरेडी डले हैं, जिनका IT है, जान पहचान के स्टूडेंट्स हैं आपके, उनको हमारा चैनल सजेस्ट कर देना, IT के लेक्चर्स भी उनको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो बैंकिंग ये रहा मेरा Hindi class 10th Banking & Insurance one shot videos। इसके अंदर बहुत सारे जो प्रीवियस ईयर मैंने पढ़ाया था उसके syllabus के अकॉर्डिंग ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, एक आध टॉपिक ही कटा था, बाकी सब कुछ सेम है। आप इससे भी फिलहाल पढ़ाई करके अपनी तैयारी कर सकते हैं। बाकी लाइव क्लासेस में हम लोग तैयारी करेंगे करेंगे। सारी चीज़ें वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, कहीं भी भटकने की जरूरत नहीं है, सब चीज़ एक साथ मिलेगा। बाकी मैं एक पोल डाल रहा हूँ प्ले, अपने चैनल में, आप लोग बताइएगा सात तारीख या आठ तारीख से मैं लाइव क्लास चालू करूँ क्या, जो दस तारीख से चालू हो रहा था उसको थोड़ा सा पहले शेड्यूल कर देते हैं, ताकि मैं भी, मेरा भी कुछ एग्जाम वगैरह है तो मैं भी थोड़ा सा पढ़ लेता हूँ, है ना, मेरा को भी दिक्कत ना हो और आपकी भी चीज़ें ना छूटे, ठीक है। तो मैं एक पोल डाल रहा हूँ, आप लोग बताना, सपोर्ट करना, पोल में कमेंट कीजिए कि कब से क्या चाहिए।
और आपको क्या चाहिए Banking & Insurance के लिए? Notes चाहिए आपको, Notes भी मिलेगा सब। जो लाइव क्लासेस मेरी स्टार्ट होगी उसमें आपको डिस्क्रिप्शन में Notes वगैरह, previous year question, Sample Paper के आंसर्स, सब कुछ मैं प्रोवाइड आपको कर रहा हूं इस बैच में। फ्री ऑफ कॉस्ट है सब कुछ, तो मुझे मारना, ठीक है। बाकी इसके अलावा और क्या चाहिए आपको वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर से जरूर बताना, जल्द से जल्द। और ये वीडियो शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी Banking & Insurance की अच्छे से तैयारी कर पाए और फुल मार्क्स ले आए। बाकी हमारी अदर क्लासेस भी स्टार्ट चल रही हैं लेटेस्ट syllabus के अकॉर्डिंग, आप देख सकते हो Playlist में ऊपर में आपको दिख रहा होगा साइंस की नई बैच चल रही है जिसमें हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, एमसीक्यूज वगैरह डिस्कस कर रहे हैं। तो भैया इस पे देखते रहना, साइंस भी पढ़ते चलना है। बाकी इकोनॉमिक्स मैंने पूरा कंप्लीट करा दिया है, चारों चैप्टर इकोनॉमिक्स का मैंने quick revision, previous year questions और एमसीक्यूज हर एक चीज इसमें इंक्लूड है। इतना इकोनॉमिक्स पढ़ के चले जाओगे आपके एग्जाम में एक नंबर भी नहीं कटेगा इकोनॉमिक्स से, मैं गारंटी दे रहा हूं। बाकी पॉलिटी और ज्योग्राफी भी जल्द से जल्द मैं लेकर आऊंगा, आपके एग्जाम से पहले तो आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो इन वीडियोस, इन Playlist को भी जाकर आप चेकआउट कीजिएगा। एसर्शन रीजनिंग की मैं एक अलग से Playlist बनाया हूं जिसमें आप बच्चे एसर्शन रीजनिंग की प्रैक्टिस कर सकते हैं। साइंस वाले एसर्शन रीजनिंग में चले जाओ, शॉर्ट्स के माध्यम से आप एसर्शन रीजनिंग की प्रैक्टिस कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप इतनी सारी चीजें मैं आपके लिए कर रहा हूं, तो एक लाइक तो बनता है यार वीडियो पे, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर दो और दोस्तों के साथ शेयर कर दो कि भाई बैंकिंग का ये ये शेड्यूल बन रहा है, आपको क्या लगता है किस टाइम से अपन स्टार्ट करें बैंकिंग की पढ़ाई, कमेंट करके बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, take care and जय हिंद।